बित्रोई शंकल पत्र के माद्धम से हम नए भारत के निर्माण में 130 करोड देशवासियों की आकांग्शाओं को विजन डाकुमेंट के रूप में प्रस्तुत कर रहे हैं यह संकल पत्र आपके बीच रखते हुए मुझे संतोस की ही अनवूत नहीं हो रही है बलकि गवरों की भी अनवूती हो रही है कि हमारे संकल पों में करोड देशवासियों की सहभाविता का भी पूरी तरह से नमावेश है भारत के मन की बात जिसकी चर्चा भी वुपंदर जी यादो ने की है कि माद्यम से देश के सभी श्यत्रों सभी वर्गों और सभी समुदायों के साथ विस्तृत यों ब्यापक संबाद के बाद अपने दिश्टकून का यह दफ्तावेश आज हम लोगोंने देश के सामने रखा है इस दस्तावज में जीतने भी हमने संकल बदर्ज किये हैं उसके माद्यम से हम नए भारत के निर्मान की और कडम बढ़ा रहे हैं जो हमारी प्रतिवद्दता है और हमारे प्रणानमंत्री जी की प्रतिवद्दता है 2016 के बाद हमारे यशश्वी प्रणानमंत्री मोदी जी के नित्रत में देश दिकास की राह पर तेजी के ताद बढ़ा है जैसा अभी रास्तियद्दक जी ने बतलाया कि वर्ल्ड की समय फास्टेस्ट ग्रोइंग एकनॉमी यदी किसी कंट्री की है तो भारत की है अंतरास्टी जगत में भारत की परतिष्टा बड़ी है और हम अब धीरे धीरे वर्ल्ड की टाप थ्री कंट्रीज में एकनॉमी की साइज को लेकर वर्ल्ड की टाप थ्री कंट्रीज में आना चाहते हैं ये हमारा संकल्प है 2014 के पहले UPA के साथनकाल में ठक पड़े विकास को पुनह पटरी पर लाना यह हमारी सरकार के तिए बहुत शुनोती भरा काम था परंतु हमारी सरकार ने शुनोती को सीकार किया और इस स्वंबन में हमने काम्यावी भी हासिल कि यहां तक हमारे प्रधानमंत्री जी का प्रच्न है और उनके नेतृत की सरकार इन दोनों के प्रती मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि देश की जनता का विश्वास भी बढ़ा है और विश्वास ही नहीं बढ़ा है बलकि देश की जनता का भरोसा भी उनके प्रतिबढ़ा है इसमें भी कहीं दोमत नहीं है कि विकास का चक्का इस समय तेजी के साथ चलना प्रारम्ब हुआ है जहां आवश्यक हुआ है चंजज करने में भी रंचमातर संकोच नहीं किया है जहां तक देश की बाह है और आंदरिक सुरक्षा का प्रश्ण है उसको सुनेशिद करने के लिए हमने भरपूर प्यत्न किया है और देश वाश्यों के बन में सुरक्षा का भाव भी पैदा करने में काफी हद तक काम्याबी हासिल की है यह सब करते हुए हमने एक responsible, एक sensitive और एक form conviction वाली सरकार की मिसाल देश वाशियों के समच्छी प्रस्तुत की है हमारी सरकार ने people participation को good governance का एक महत्पूर अंग माना है हमने policy making में भी लोगों की भागीदारी टाइक की है और इस संकल्प के निर्मान बे भी जन भागीदारी को पूरी तरह से सुनिश्चित करने की भरपूर कोशिच की है भारत के मन की बात को जानने के लिए हम लोगों ने एक लंबा कारिकम चलाया है हमने करोडों लोगों से संपर किया है और अलग-अलग माध्धम चे लाखों सुयाओं भी हमको प्राप्त हुए है लगबग तीन सो रत लगबग साथ हजार साथ सो सुयाओं पेटियां और एक सो दस से अधिक संबाद कारिकम और चार हजार से अधिक भारत के मन की बात के कारिकम यह संपर्ण हुए है इतना है नहीं हम लोगों ने सोसल मीडिया का भी साहरा लिया है सोसल मीडिया के माध्धम भी लोगों के मन के बात को समझने की हम लोगों ने अपनी तरफ से भर पूर कोशिश की है साथ ही जिसेशग्यों के साथ भी हमारे टीम के जो प्रमुक सदस थे उनका बैठना हुआ है हम लोगों का भी उनके साथ बैठना हुआ है उनके साथ भी हम लोगों ने बरामर्ज किया है जहां तक इस संकल पत्र का पासन है हमारा संकल पत्र पिछले पांच वर्सों की उपलब्धियों को आधार मानकर अगले पांच सल में हम आगे ले जाने के लिए देश को हम अपना यह त्रिश्टी पत्र आज प्रस्तुत हम लोगों ने किया है 130 करोड देशवासियों की आकांचा को पूरा करने वाला यह हमारा संकल पत्र है आजारी के 75 वर्स पूरे होने पर जिस नए भारत के नर्मान के प्रति हमारी सरकार की प्रतिबद्दता है उसे दोहराते हुए यह संकल पत्र आज आधर्णी प्रधान मंत्री जी की आधर्णी मैं यह भी कहना चाहूंगा जब भी चुनाओं होते हैं बराबर भोशना पत्र और तरह तरह के नामों से मैनिसेस्टो हर राजनेटिक पार्टी के द्वारा जारी किया जाता है इतना ही नहीं चुनाओं के द्वारा राजनेटिक पार्टी के नेताओं के द्वारा लोगों भारत दुनिया का सबसे ताकतवर देश बन गया होता हमारा भारत दुनिया का धन्मान देश बन गया होता नेताओं की कृती और कथन वर्ड्स और डीट्स इनमें अंतर होने के कारण है भारत में विश्वास का संकट crisis of credibility पैदा हुई है और मैं कहना चाहूंगा कि हमारे प्रधान मंत्री जी का बार बार अग रह रहता है कि भारत के राज़ीत में जो एक crisis of credibility पैदा हुई है इसको भी हमें चुनोती के रूप में स्विकार करना है और मैं कह सकता हूँ कि 2014 में जो हम लोगों ने कोशना पत्र जारी किया था उसमें मैं पार्टी का रास्ति अध्यक्ष था हमारे प्रधान मंत्री जी के नेत्रत में इस सरकार ने उसे पूरा करने की अपनी इतना ही भरपूर कोशिज की है जो कहा था उसे किया था यानि crisis of credibility को हम लोगों ने चुनवती के रूप में शीकार किया है और हम उस पर विजय प्राप्त करने में भी काम्याब रहे हैं मैं इस संकल पत्र के कुछ प्रमुख विंदूओं की तरफ आपका ध्याना गर्चित करना चाहूंगा विस्तार मेरी में जाऊंगा तो लंबा समय लगेगा जहां तक किस संकल पत्र का प्रश्न है या वेबसाइट पर अफलोड हो चुका है आप लोगों तक थोड़ी ही देर में पहुच जाएगा या पहुच गया होगा राष्ट्रवाद के प्रति हमारी पूरी प्रतिबद्धता है और इतना ही नहीं आतंगवाद का यहां तक प्रस्म है उसके प्रति हमारी जीलो टॉलरेंस की पालशी थी है और जब तक आतंगवाद समफ नहीं होगा तब तक हमारी जीरो टालेंस की पालिसी आतंकवाद के प्रती रहेगी यूनिफार्म सिविल कोड इसके प्रती इसको लागू करने के प्रती हमारी प्रजबधता थी है इस काम को करेंगे भारत में होने वाले इन्फिल्ट्रिशन अवैद घुस्पैट को रोकने के लिए जितने भी सक्ति कर दी होगी हम वह सक्ति करेंगे लेकिन घुस्पैट को पूरी तरह से रोकेंगे से जईंषिप अमेंड्मेंट बिल के बारे में भी औस्वस्ट करना चाहता हूँ कि बिलकुल दो टूक सब्दों में सिजजन्षिप अमेंड्मेंट बिल को हम राग्त हंत्त के दोनों सब्दों से पास करा आएंगे और उसे हम लागू करेंगे लेकिन यह भी आस्वस करना चाहते हैं हम किसी भी राज्य की चाहे कल्चरल हो अथवा लिंग्विस्टिक हो आइडेंटिटी पर आँच नहीं आने देंगे जो भी उनकी पहचान है उसकी पूरी तरह हम प्रिजर्व करेंगे उसे और उसे हम पूरी तरह से चुनावी घोशना पत्र में भी हम लोगों ने जो संकल्प किया था उसी संकल्प को हम दोहराते हैं सभी संभावनाओं को तलास करेंगे और हमारा यह प्रयत्न होगा कि जल्दी से जल्दी सवहार्द पून बातारण में रमभद राम मंदिर का निर्माण हो जाए मैं यहां पर मैं यहां पर जो इस देश का सबसे बड़ा प्रडूशर और सबसे बड़ा कल्यूमर है फॉर्मर उसके बारे में कहना चाहूंगा हमारे प्रधान मंत्री जी ने सासन की बागदोर समालते ही कहा था कि हम 2022 आते आते किसानों की आमदनी दो गुना करेंगे यह हम फिर से अपने उसी संकल को दोरा रहे हैं और उस दिशा में हम पाँच वर्सों में तेजी से आगे बढ़े हैं कोशना इस संकल पत्र में यह भी कहा है एक लाख तक का जो क्रेडिट कार्ड पर लोन मिलता है एक लाख तक का क्रेडिट कार्ड पर जो लोन मिलता है उस पर पाँच वर्सों के लिए रेट आफ इंटरेस्ट 0% होगा सुन नफीश लीवर ब्याजदर पर एक लाख ता वो कर दिनेंगे ग्रामीर शेत्रों का विकास हमारी यह धारणा है कि जब तक इस देश के किसानों का विकास नहीं होगा जब तक इस देश के गाउं का विकास नहीं होगा तब तक सच मुझ हमारे देश के विकास का जो स्वपन है वो अस्ताकार नहीं हो पाएगा इसी दिए दिन्धिक्षाशक्त का परचे देते हुए हम लोगों ने फैसला किया है कि मारे प्रधानमंत्री जी ने अध्यक जी ने कि 25 लाग करोड तक का ग्रामीड चेटर के विकास पर पांच वर्सों में खर्च करेंगे 25 लाग करोड अभी हाल में एक किसान सम्मान निधी योजना आध्यनी प्रधानमंत्री जी के द्वार लांच की गई ती यानि एक इनकम सपोर्ड था इस देश के किसानों के लिए शे हजार रुपिया प्रतिवर्स जिनके पास दो हेक्टेर से कम की जमीन है उनको दिया जाएगा पहली किस्त जा चुकी है दूसरी किस्त जाने वाली है लेकिन मैं यहां प्रसंसा करना चाहता हूं प्रधानमंत्री जी की संबेदंसीलता को जब इनके साथ इस संकल पत्र क को तैयार करने के लिए बैठे थे तो इनके उन्हों ने यह कहा प्रधानमंत्री जीने की मुझे कुछ अजीवों गरीब लगता है कि हम कोई भी लाव यह दी देना है तक यवल कुछी लोगों तक हम क्यों सीमित रखना चाहते हैं दो हेक्टेर तक काही किसान नहीं बालकि जो भी किसान होगा उस सभी किसानों को हम यह इनकम सपोर्ट 6,000 रुपे का देंगे यह जो है उन्होंने कहा और उसको हम लगों ने अपने संकल पत्र में सामिल किया है सभी किसानों को यह किसान सम्मान निदी का लाव मिलेगा बड़ी बात यह भी हम लगों ने फैसला किया है आजाद भारत के इतिहास में साज किसी ने सोचा नहीं होगा किसमाल और मार्जिनल फॉर्मर्स छोटे और सिमान किसानों को पैंसन की सुबिढ़ाबी देंगे साथ वरस के बाद पैंसन की सुबिढ़ाबी देंगे राश्री ब्यापारी आयोग हमरे देश के ब्यापारी समाज की बहुत लंबे अर्चे से यह मांग चली आ रही थी आयोग बहुत सारे बन गए लेकिन ट्रेडर्स का बिजनसमेन का इनकी चिंता करने वाला अभी तक को यह आयोग नहीं बना तो इस संकल्प पत्र में हम लोगों ने यह संकल्प लिया है कि हम राश्री ब्यापार आयोग बनाएंगे और राश्री ब्यापार आयोग जो बनाएंगे इनैक्टिव यह आयोग नहीं होगा बेलकि फेरी इफेक्टिव आयोग होगा एक ऐसा हमरास्टी ब्यापारी आयोग बनाएंगे यदि हम लगवा सिमान किसानों को पेंसन दे रहे हैं तो अपने देश के हम अपने ब्यापारीयों को नहीं छोड़ सकते इसलिए हम लोग उने यवी संकल पत्र में कहा है कि हम देश के छोटे दुकांदारों को भी पेंसन की 116 वर्ष के बाद मुहिया कराएंगे समावेशी विकास, इंकलोसिफ ग्रोथ इस देश का होना चाहिए कि हम सबकी चाहत है समाज के सभी वर्ष चाहे यस्ती हों, चाहे यस्ती हों, चाहे महिला हों, दिब्यां हों कोई छूटे ना, सबका भी गास होना चाहिए यह इसका पूरा संकल, हम लोगोंने अपने संकल पत्र में लिया है और मैं आपसे डिवेदन करूँगा कि आप जो हमारा संकल्पत्र है उसके डिटेल में, उसके विस्तार में जाएं तो सारी चीज़ें आपको वहां पर मिल जाएंगे एक संकट है, और संकट ही नहीं बलकि मैं इसे देश की देख शुरूती भी बांता हूँ जो समय समय पर पैदा हुआ है रिजिनल, डवलप्मेंट को लेकर रिजिनल इंबैलेंस च्छत्री असंतुलन हम लोगों नहीं हट्ताय किया है भारत के अंदर जो रिजिनल इंबैलेंस है उसको हम समाप्त करके ही दम लेंगे और मैं प्रधानमंत्री जी को विश्वेश रूप से बढ़ाई देना चाहता हूँ जब से आपने प्रधानमंत्री के जम्मेदारी तौपी है बराबर आपने इसकी चर्चा की है और श्यत्री असंतुलन को कम करने के लिए धीरे धीरे उसे पुरे समाप्त करने के लिए आपने कई प्रभावी कर्म भी उठाए है एक और आपको याद दिलाना चाहता हूँ प्रधानमंत्री जी ने यह भी कहा था शुनाओ को लेकर इस देश को बहुत बड़े खर्च का वहन करना पड़ता है बहुत बड़े खर्च के जम्मेदारी समाल नहीं पड़ती है पैसा किसका खर्च होता है जो हमरे देश के आम नागरिकों की जेब से पैसा आता है करूं के रूप में वही खर्च होता है कोई भी संबेद अंसील प्रधानमंत्री होगा स्वभाविक रूप से उसके मन के अंदर ये भाव पैदा होगा तो प्रधानमंत्री जी ने उसी समय कहा देश की जनता का आवाहन किया था इस पर बहस होनी शाहिए कि देश में सारे चुनाव साथ हो हर महिने चुनाव नहीं होनी शाहिए यह भी हम लोगों लेगे यह संकलप इसमें लिया है कि हम इस पर भास करेंगे और इस पर consensus बनाएंगे यह भी हम लोगों का संकलप है good governance का जहां तक परश्टन है good governance के बारे में मैं तमचता हूँ की कोई बहुत लंबी चोड़ी बात करने की आवश्यक्ता नहीं है यह सभी स्वीकार करते हैं यहां पर हमने बहुत सारे structural and procedural reforms किये हैं वहीं पर system में भी काफी changes लाए हैं उदारहन तो हमारे पास कई हैं लेकिन मैं एक का उदारहन देना चाहता हूं Direct benefit transfer system Direct benefit transfer system से जो सहायता चाहे वो widow pension हो, old age pension हो चाहे वो कोई subsidy हो यह पहले middle man इनके मार्जम से जो लोगों के द्वारा पहुँचती थी अब वो Direct benefit transfer system के मार्जम से पहुँचना प्रार्णब हुई है जिसका परणाम यह हुआ है कि हम लोगों ने एक लाख दस हजार करोड रुपे की बच्चत की है system में change लाने का यह लाब होता है procedures में change लाने का इतना बड़ा यह लाब होता है मारे केंद्र राज्य सरकारों के संबंद बहुती बहतर हो प्रगाड हो हम उसको और अधिक मजबूत करने के लिए जो भी आवश्यकों का कदम उठाएंगे मैं मित्रों यहां बहुती संशेप में का और चर्चा करना चाहता हूँ कि हमरे प्रधानवंत्री जी ने अपनी प्रगद्धता दोहराई है बार बार दोहजार बाजिस तक हम नए भारत का निर्वान करेंगे जब आजारी के 75 वरस पूरे होंगे तो उसको पूरा करने के लिए हम क्या क्या करने वाले हैं तो ऐसे हमने लगबग 75 स्टेप्स 75 कदम तेंग किये मैं उनमें से सारे पॉइंट्स की चर्चात नहीं करूँगा लेकिन कुछ से एडियन पॉइंट्स 2022 तक किसानों की आई को दो गुना करेंगे और 60 वरस की आई के उपरां सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए चोटे और सिवान किसाने होट पैंसन योजना इसकी मैंने चर्चा कर दी है प्रदान मंतर किसी सिचाई योजना के अंदर कर देंगे और मूल धन के सामानने परभुकतान की सर्थ पर सुन्य प्रतिशत ब्याज दर पर एक से पांच वरस के लिए एक लाक रुपे तक की का हम क्रिशी रण देंगे इसकी वी चर्चा की है मैंने और लेंड रिकार्ड का डिजिटाईजेशन करेंगे उसका जो है हम डिजिटी करन करेंगे युआ के लिए और शिक्षा के चर्चर में कई कदम हैं लेकिन दो की में हां चर्चा करना चाहूंगा उतक्रिष्ट प्रबंधन संस्थाओं में सीटों की संख्या बढ़ाने के दिजड़्म करेंगे जो हमारे एकसलेंट अब हमारे इंजिनिंगं में इंचेशंस हैं उनमीः हमके लिए सीटों के नंबर को बढ़ाएंगे एकसलेंट इंजिनिंग कॉलेज। संस्थाइं हैंं इंजिनींग की उनमिधी हम बढ़ाइंगे और इतना है नहीं एफ रैए बने एक infrastructure development के लिए प्रते एक परिवार के लिए पक्का मकाम जिसको कि अध्यक जी ने भी कहा है अधिक सधिक ग्रामीन परिवारों के लिए LPG gas cylinder लेकन अध्यक जी ने कहा है कि हम सभी गरीब परिवारों के लिए LPG gas cylinder मुहया कराएंगे तो हम इस लक्ष को हासिल करके ही दम लेंगे सभी घरों का 100% विद्धिती करन पावर इन एवरी विलाज पावर फार आल यही लक्ष रखकर हमारी यह सरकार मोरी जी के नितरते में काम कर रही है प्रते घर में शोचाल है 98% घरों में इस लक्ष को हमने हासिल किया है सभी घरों में सख्ष पे जल की उपलबदता यह भी हम करेंगे सभी घरों में सख्ष जल पीने के लिए मिले पीने का फानी मिलना शाए नेशनल हाईवेज, नेशनल हाईवेज का काम बहुत अच्छा हुआ है, नेशनल हाईवेज की लंबाई है, जितनी उसको हम दो गुना करेंगे, जस्ट डबूल करेंगे, हम इस लक्ष के साथ अपने कडम आगे बढ़ेंगे और सहरों और गाओं में ODF प्लस और ODF 2 प्लस दर्जा प्राप्ट करने के लिए स्वक्ष भारत मिशन के अंतरगत 100% कचरा संग्रह सुनिश्चित करेंगे, वेस्ट मेरेजमेंट 175 गीगावार्ट रेनिवेबल एनर्जी नवी करणी उर्जा शम्ता के लक्ष को हम प्राप्ट करेंगे रेलेवे के द्रिश्चिशे, दोहजार बाइस तक सभी जितने भी रेल पटरियां हैं, कोशिश यही होगी कि लगबग अधिकांत रेल पटरियों का ब्राड गेज में परिवर्तन हो जाए है, 2020 तक यह भी हम लोग की कोशिश होगी कि सभी रेल पटरियों का इलप्रिश्चिशन विद्धिट्री करना वो पूरा हो जाए है, हेल्थ की द्रिश्चिशे, आयुस्वान भारत के अंतरगत 1.5 लैक हेल्थ और वेल्टनेस सेंटर को ले जाएंगे, यह तिल्ष काम चल और गरीबों के लिए उनके डरवाजे पर ही गुडवत्ता पूर्ण प्राथिमिक चिकित्सा सेवा सुनेश्चित करने के उद्धेश से, सभी स्वास्यम वेल्नेस के अंदरों पर टेली मीडिशन यम डाइगनोस्टिक लैबरोटरी उपलब्द कराने का भी हम लोगों ने लक्ष सामने रखा है, ट्रेंड डॉक्टर और जनसंख्या के अनुपाद, आज बहुत अडिक है, डॉक्टर सी संख्या हमारे कम है, पूरी कोशिश हम लोगों की होगी, ट्रेंड डॉक्टर और जनसंख्या के बीच का रिशियो कम से कम 1 is to 1400, एक अनुपाद 14 सो हो जाए, यह हमारी यह पूरी कोशिश होगी, पोशन अभियान के अंतरगत को पोशन का अस्तर घटाने के लिए, और को पोशन में कमी का दर तेज करने का भी लक्षम लोगों ने इंदरधारी किया है, एकोनामी, अर्थ व्योस्ता, इसका जहां तक प्रस्न है, यह बताने की आवश इंद्टी में रहेंगे, कहां रहेंगे, लेकिन यह हमारा लक्ष है, अभी तक निर्याद, एक्स्पोर्ट, उसको दो गुना करने के दिशा में हमारा यह अब प्रयतन होगा, और सूख्ष, हमद्यम और लगू उद्योगों के लिए, एक खिड़की अनुपालना, यह उम् यह मैं समीर, कि जो उद्योगों के लिए, यह हम पूरी तरस से सुनिश्चित करेंगे, इस्तिर्कर प्रणाली सुनिश्चित करने की दिशा में भी कारें करेंगे, गुड गवर्नेंस के दिश्टी से, प्रतेक व्यक्ति को पाँच किलो मीटर के भीतर बैंकिंग सेवा इसे हम इंश्योर करेंगे, आदालतों का भी digitization का सिलसिला चल ला है, हम इसको digitize भी करने की कोशिश करेंगे, और इसे modernize करने की कोशिश करेंगे, डिजिटल ट्रांजेक्शन, डिजिटल लेन देन को भी हम बड़ावा देंगे, और जहां तक सरकारी प्रक्रियाओं का पर करने जिस काम को हुआ है और सभी सरकारी इमारतों को सुखम बनाने का भी प्रयास करेंगे हर आदिवासी स्वतंता से नामनी हम छे आदिवासी स्वतंता से नानी संग्रहालों के दिर्मार का कार्य हम पूर्ण करेंगे आदिवासियों के लिए जो उनके स्वतंता से नानी है और संगटित मजदूरों के लिए ब्यापक, सामाजी, सुरक्षा, कभरेज के साथ बीमा, पेंशन, आदी यह सब सुनिश्चित करेंगे, महिलाओं के लिए, महिला कारेबल भागीदारी दर बढ़ानी की दिशा में काम करेंगे, वैसे हमारे हां महिलाओं का पाटीशिपिश अन्य सर्विसेश की बाद शोड़ दीजे, अमरी फोर्सेश में भी बढ़ा है, काफी बढ़ा है, तेजिए और अधीक आगे बढ़ाएंगे, तीन तलाग के विरुद्ध कानून बनाकर मुस्लिम बहिलाओं के लिए हम नियाय सुनिश्चित करेंगे, सांस्कृतिक धरोहर 2022 तक सक्ष गंगा का लक्ष अंपराप्त करेंगे, स्वदेश डरसन, प्रसाद और हिर्दय योजना के अंतरगत सभी परियोजनाओं को एक कारे को तिगरता से पूरा करेंगे, सभी राश्ची संग्रहालियों के संग्रहों का डिजिटाइजेशन करेंगे, मित्रो, यह सब जो प्रमुक हमारे विजन डाकुमेंट के बिंदु थे, पॉइंट्स थे, उस ओर मैंने आप सब का ध्याना कर्शित किया है, और मैं पुनह इस बाप को दोहराना चाहता हूँ, कि हमारी सरकार का जहां तक प्रस्न है, दरंदर भाई मोडी के नेतरत में यह किया है, संकल, पत्र, बेश वाशियों के फमक से प्रस्तुत कर रहे हैं, आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद.